अस्थमा एक ऐसी बीमारी है, अगर बच्चों को बचपन में हो गई तो ये मरते दम तक पीछे ही नहीं छोड़ती है, ये लाइलाज बीमारी बन जाती है। और अगर बचपन में नहीं शुरू हुई, अगर किसी भी उम्र में ये शुरू होगी, इससे पीछा छुड़ाना ही मुश्किल हो जाता है। मैं आपको बताऊंगा 100 में से 99 लोग, 99% लोग अस्थमा से ठीक क्यों नहीं होते हैं और 1% लोग हैं वही अस्थमा को ठीक कर पाते हैं, बाकी लोग हैं सारी उम्र वही बात दवाइयाँ खाने के चक्कर में ही रह जाते हैं और अस्थमा उनका बढ़ता जाता है। फिर ये उनको शारीरिक और मानसिक तकलीफ़ें भी पैदा करने लग जाता है। बहुत सारी आपको कमजोरी आ जाती है, काम करने में दिक्कत आती है, गुस्सा, स्वभाव चिड़चिड़ा, ये केवल छाती तक बीमारी सीमित नहीं रहती, आपके दिमागी और शारीरिक विकास के ऊपर भी ये रोक लगा देती है और आपको अनेबल करती है कई सारे फिजिकली और मेंटल काम करने में। और आपको एक तरह का कॉन्फिडेंस आपका लूज़ हो जाता है, क्योंकि आपका इन्हेलर कहीं पे छूट गया तो आप मीटिंग नहीं अटेंड कर सकते, कहीं जा नहीं सकते, आपको काफ़ी दिक्कत आ जाती है। मैं आपको बताऊंगा 1% लोग कैसे अस्थमा का परमानेंट ठीक कर सकते हैं और आपको भी पता लग जाएगा आपने क्या गलतियां की है जो आज तक आप इन्हेलर ले रहे हो, दवाएँ खा रहे हैं, एंटीबायोटिक खा रहे हैं, स्टीरॉयड खा रहे हैं अस्थमा के लिए। तो अस्थमा की 100 में से 99% इलाज कैसे करते हैं ये आप समझ लीजिए। उनको सांस लेने में दिक्कत थी और वो इन दिक्कतों से सीधा इन्हेलर ही लेने लग गए। जैसे उनकी छाती में से आवाज़ आने लगी थी, उनकी छाती में रेशा भर गया था, उनको सांस लेने में दिक्कत आ गई थी, सांस नहीं खींच पा रहे थे, दौड़ते वक्त ही उनको सांस चढ़ जाती थी और कई लोगों के साउंड भी आने लग गई थी, छाती में इतनी ज़्यादा बलगम भर गई थी। तो उन्होंने क्या किया, छाती के अंदर बलगम, खांसी जो उससे आने वाली थी और सांस लेने में दिक्कत थी, उसके लिए सीधा या तो इन्हेलर या सीधा medicine, वो medicine कोई भी अंग्रेजी, homeopathy, आयुर्वेदिक, सीधा इसके लिए यहाँ पे दवाइयाँ। पर ये इलाज है ही नहीं इसका। ये तो आप डायरेक्टली इस चीज़ को, रेशे को सुखा रहे हैं बस, और कुछ नहीं, और फेफड़ों को खुला कर रहे हैं ताकि हवा अंदर ज़्यादा आ जाए। इलाज यहाँ पे नहीं। 1% लोग इलाज कैसे करते हैं, वो पता करते हैं कि ये बीमारियाँ क्यों हैं, छाती में म्यूकस क्यों भरी है, सांस लेने में दिक्कत क्यों आई है, सांस क्यों चढ़ रही है बैठे हुए, ये वो इन बीमारियों का कारण पता करते हैं। जैसे कि इम्यूनिटी कम होने की वजह से ये बीमारी आ जाती है, लीवर कम काम कर रहा है आपका तब ये दिक्कत आ जाती है, आपको किसी न किसी चीज़ से allergy है तब ये दिक्कत आ जाती है, आपकी डाइट ही कुछ ऐसी है जो इसको बढ़ावा देती है, जैसे आप चीनी बहुत ज़्यादा ले रहे हैं वो इस चीज़ को बढ़ावा देती है, शुगर है, किसी भी तरह की चीनी मिक्स चीज़ें आप खा रहे हैं, जहाँ जैसे आलू में कार्ब्स बहुत ज़्यादा होते हैं जो चीनी प्रोड्यूस करते हैं, ऐसी चीज़ें आप खा रहे हैं जो बीमारी पैदा करती हैं, वो लोग इस जड़ का इलाज करते हैं जो इस बीमारी को पैदा करने का कारण है, ना कि इनके लिए दवाइयाँ। इनके लिए दवाइयाँ तो आप 100 साल लेते रह जाओ तब भी ठीक नहीं होती। तो इसके बिना और भी बहुत सारे कारण हैं, जैसे स्ट्रेस की वजह से भी अस्थमा हो जाता है। एक कीटाणु होता है, अगर कीटाणु छाती के अंदर घुस जाए तब भी अस्थमा हो जाता है। तब मेडिसिन चाहे एक किलो खा लो, जब तक वो कीटाणु नहीं मारेगी। एक चीज़ देखी गई है, अगर आपने लीवर को बढ़िया बना लिया है इस बीमारी के दौरान, चाहे आपको पंद्रह साल पुराना अस्थमा है, सांस का रोग है, अगर लीवर को आपने अच्छा बना लिया है तो सत्तर परसेंट आप ठीक हो जाओगे, वो भी कुछ ही दिनों में अस्थमा से आपका पीछा छूट जाएगा। लीवर का ठीक होना बहुत ज़रूरी है। तो एक मेडिसिन है कार्डस मैरिनस, ये आपको लिक्विड में मिल जाए और लो इन अल्कोहल मिल जाए, वाटर बेस एक्सट्रैक्ट हो, पानी में तैयार की हुई दवा हो, अल्कोहल काफ़ी कम मात्रा में और गुड क्वालिटी की आपको मिल जाए, तब आपने ये ले लेनी है कार्डस मैरिनिस। और दस बूंद इसकी एक कप पानी के साथ सुबह, दस बूंद दोपहर को और दस बूंद रात को सोते समय तीन टाइम लेना शुरू करें, क्योंकि लीवर को बहुत ही बड़ा रोल है इन सभी चीज़ों को ठीक करने के अंदर। तो लीवर आपका ठीक होने लग जाएगा, आराम भी आपको पहले ही दिन से दिखने लग जाएगा। आप दूध, शक्कर है, चीनी है, इन दिनों में आलू है और चावल है, ऐसी चीनी बढ़ाने वाली चीज़ें बंद रखिए। और जो फर्मेंटेड फूड है, ब्रेड, डबल रोटी, बिस्कुट, भुजिया, ऐसा सब कुछ इन दिनों में बंद रखना है। आप पहले ही दिन से आराम महसूस करना शुरू करेंगे और अपने टेस्ट भी करवा लें, तब तक ये मेडिसिन ले लें, आप पक्का ठीक हो जाएंगे, उम्र कोई भी। तो इसके बिना ही मेरे चैनल पर बहुत सारे हेल्थ टॉपिक्स पर वीडियोस हैं, गठिया, allergy, asthma, cancer, brain tumour, पेट की बीमारियां, हार्ट की एफिशिएंसी है कम है, एनलार्जमेंट है हार्ट की, स्टेनोसिस है, रीगर्जिटेशन ऑफ वाल्व की, सभी के ऊपर वीडियोज़ आप मेरी देख सकते हैं। जिन लोगों ने मुझे सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लें, बेल को दबाकर नोटिफिकेशन ऑन कर लें ताकि आप तक ऐसी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन हर रोज़ पहुंचती रहे। तो दोस्तों वीडियो को कभी कभार दो चार बार आपको देखना पड़ सकता है पूरा समझने के लिए, ताकि आपसे कोई गलती ना हो कोई भी दवा लेने में। तो ध्यान से देखा कीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। मिलते हैं फिर नई वीडियो के साथ। बहुत बहुत शुक्रिया।